Bread एक ऐसा shortcut food जिसे खाने के कई तरीके हैं जब Egyptians ने bread bake करना शुरू किया, तब शायद उन्होंने भी नहीं सोचा था कि 21st century इंडिया में लोग bread को इतने तरीकों से खाएंगे क्या बात है, bread को इतने creative ढंग से आप खा तो लेते हैं, पर क्या आपको कोई idea है कि ये बनाई कैसे जाती है कोई बात नहीं, हम आपको दिखाते हैं जिन नरम bread से tasty sandwiches बनते हैं, वो खुद कैसे बनती है यहाँ बनने वाली bread का main ingredient है wheat flour, जिसे चानने के लिए एक sifter में पोर किया जाता है जाना हुआ wheat flour, automatically एक tunnel से baking area तक जाता है इस weighing system से measured quantity में wheat flour और distilled RO water सीधी mixing bowl में गिरता है इसी mixing bowl में दूसरे ingredients जैसे sugar, salt, soya flour और yeast भी डालते हैं yeast यानी की खमीर, जिससे dough में fermentation होगी इसी से हमारी bread soft और fluffy बनती है इस सब के अलावा इस mixture में जाती है ice जिहाँ ice इस लिए ताकि mixing process में dough का temperature जादा hot न हो और dough रहे cool इन ingredients को इसी bowl में ये mixer 3-4 मिनिट तक नीड करके dough बनाता है कुछ-कुछ वैसे ही जैसे घरों में मा आटा गूनती है लीजिए dough हो गया तैयार और इसे भेजते हैं divider hopper में यहां से dough required weight और equal lengths में काटके निकालते हैं और एक conveyor की मदद से आगे बढ़ते हैं conveyor पर oil flow भी होता रहता है ताकि dough के ये pieces बेल्ट पे चिपके नहीं आगे dough के छोटे pieces अलग-अलग जगहों से गुजरते हैं कभी roller से roll होकर कभी छोटी सी जगह से खुद को adjust करके और finally एक shape लेकर पहुचते हैं workers के पास end में worker हाथों से dough को required shape के हिसाब से twist या twirl करके baking molds में रखते हैं twisting करी जाती है ताकि एक तो bread को सही texture मिले और दूसरा ताकि bread में carbon dioxide gas की वज़र से बड़े बड़े छेद न रह जाएं अब dough से भरे ये molds एक दूसरी conveyor belt में आगे बढ़ जाते हैं और सीधे proofer में जाते हैं यहीं इसकी fermentation होगी और dough खूल जाएगा proofer के 45 degrees Celsius temperature में ये mold एक घंटे के लिए रखे जाते हैं अब बारी है baking की dough से भरे molds oven में रखे जाते हैं जहां इसे 240 degrees Celsius temperature पर 30 मिनट तक bake किया जाएगा dough bake होकर golden brown color के bread loaves बन गए हैं वाह freshly made bread की खुश्बू क्या बात है अब bread loaves को mold से निकाल कर trolleys में set करते हैं और cooling section में भेजते हैं जहां bread loaves को 4 घंटों के लिए रखा जाएगा cooling के बाद ये slicer bread loaves को करीब आधे इंच के slices में काटता है इसके ठीक बाद quality check होता है जिसमें bread की shape और size चेक करते हैं और improper bread slices reject कर दी जाती हैं यहां पे slice cloves की packing और labeling होती है इस factory में हर दिन 60,000 packet breads बनते हैं यूँ समझे अगर उन bread को stack करके रखा जाए तो भाई Mount Everest से अंदाजन double की height की bread की चोटी तयार हो जाएगी bread हो गई आपके घरों में पहुचने के लिए तयार चोटी से लेकर बड़ी हर भूख का जुगार है bread और आम शोर bread बनाने के इस process को देखने के बाद किसी भी form में सही आपका भी bread खाने का मन जरूर कर रहा होगा हुआ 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 हुआ